नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, विटकोफोल कैप्सूल का उपयोग शरीर में खूण की कमी और शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए किया जाता है, शरीर में खूण की कमी को मेडिकल भाशा में एनीमिया भी कहते हैं, प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं में खून की कमी होने पर भी डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को विटकोफोल कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। तेज होना आदी लकشر्ण शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं। शुरुष hard में घुक्तियों में की कमी Хून की कमी होने पर कोई तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि विटकोफोल कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। विटकोफोल कैपसूल को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। विटकोफोल कैपसूल को लेने से पहले और लेने के बाद दो घंटे तक चाई या कॉफी का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि चाई या कॉफी शरीर में आईरन के अवशोशन को कम कर सकती है. आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर विटकोफोल कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. लेकिन विटकोफोल कैपसूल की खुराख उम्र, शरीर के वजन और वीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको विटकोफोल कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना विटकोफोल कैपसूल को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि विटकोफोल कैपसूल की वज़से क्या इफेक्स हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में विटकोफोल कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में विटकोफोल कैपसूल की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. विटकोफोल कैपसू और पेट में दर्द हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि विटकोफोल कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडीशन्स में विटकोफोल कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। विटकोफोल कैपसूल को कालशियम सप्लिमेंट्स दूद और पेट में गैस कम करने वाली एंटासिट दवाओं के साथ नहीं लेना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका विटकोफोल कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.